Hello students, myself poonam kumawat और इस lecture में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं liver and gallbladder. Liver जो है वो हमारी बॉडी की सबसे बड़ी यानी कि लार्जेस्ट ग्लैंड है ऑफ द ह्यूमन बॉडी, ठीक है। और अगर हम इसकी पोजीशन की बात करें तो ये ह्यूमन के अंदर राइट साइड के अंदर मिलती है, राइट साइड ऑफ एब्डोमेन, ठीक है। लेफ्ट साइड के अंदर तो हमें जो है गॉल ब्लड, लेफ्ट साइड में तो हमें स्टमक देखने को मिलता है और राइट साइड में हमें liver देखने को मिलता है। तो liver के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं कि जो कि लार्जेस्ट ग्लैंड है और राइट साइड के अंदर ये प्रेजेंट रहता है। Liver जो है वो बेसिकली एक लोब्ड स्ट्रक्चर है। तो liver जो है वो दो लोब से बना होता है, यानी कि made up of two lobes, ठीक है। तो यहाँ पे एक लोब जो है वो राइट लोब है और एक लोब जो है वो लेफ्ट लोब है, ठीक है। तो अगर हम इस डायग्राम में देखें तो ये वाला जो लोब है वो है लेफ्ट लोब और बाकी का जो लोब हमें देखने को आ रहा है ये, ये है राइट लोब, ठीक है। तो इसकी जो पोजीशन है अगर हम और क्लियर करें तो liver के जस्ट ऊपर क्या देखने को मिलता है, यानी कि liver जो है वो लाई करता है जस्ट बिलो द डायफ्राम, ठीक है। और राइट साइड के अंदर ये दो राइट और लेफ्ट लोब में डिवाइडेड रहता है। राइट लोब जो है वो इसका लार्ज लोब रहता है, जबकि लेफ्ट वाला जो है वो स्मॉल लोब रहता है, ठीक है। और liver की जो सेल्स होती हैं, सेल्स ऑफ liver, इनको हम एक स्पेशल नेम से जानते हैं और वो सेल्स रहती हैं हेपेटिक सेल्स। हेपेटिक सेल्स, ये जो हेपेटिक सेल्स होती हैं इनका जो सिक्रीशन है वो बेसिकली मेनली तो वो bile juice होता है और ये सेल्स जो है वो हेपेटिक डक्ट, ये जो रहती है हमारे पास हेपेटिक डक्ट रहती है और ये हेपेटिक डक्ट से जो भी सिक्रीशन है bile juice का वो एक ऐसे सैक लाइक स्ट्रक्चर में आके खुलता है जिसको हम क्या बोलते हैं, Gallbladder. तो जो हेपेटिक सेल्स होती हैं वो क्या प्रोड्यूस करती हैं, ये प्रोड्यूस करती हैं bile juice, ठीक है, और अगर हम bile juice के बारे में डिस्कशन करें तो इसका डाइजेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है। ऑल्दो bile juice खुद के अंदर कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं प्रेजेंट होता, लेकिन bile juice की स्टोरेज की बात करें, bile juice का जो फॉर्मेशन है वो तो कहाँ किया जाता है, ये स्टोर होता है Gallbladder में, और फॉर्मेशन जो है वो किया जाता है liver के थ्रू। यानी कि bile juice का जो फॉर्मेशन है वो कहाँ होगा, liver में, और bile juice को स्टोर कौन करता है, Gallbladder स्टोर करता है। Bile juice है क्या, तो हम लिखेंगे bile juice is a yellowish colour का एक वाटरी ग्रीन वाटरी फ्लूइड होता है। ठीक है, और bile juice को बनाया liver ने है, स्टोर Gallbladder ने किया है, और bile juice के अंदर कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम्स नहीं होते, यानी कि यहाँ पे एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम। तो फिर क्वेश्चन आता है कि जब इसमें डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होते तो फिर जो ये bile juice है वो क्या करता है, यानी कि फंक्शन क्या है। तो हम यहाँ पे देखें, function of bile juice, जो कि एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है बोर्ड एग्जाम में। तो अगर हम फंक्शन की बात करें तो bile juice का जो फर्स्ट फंक्शन रहता है हमारे सामने वो रहता है कि bile juice जो होता है वो न्यूट्रलाइज कर देता है एसिडिक पीएच ऑफ फूड। तो ये क्या करेगा, neutralise the acidic pH of food, और इससे क्या होगा, and make the food alkaline, ठीक है, इन नेचर। यानी कि सिंप्लीफाई बात करें तो ये क्या कर रहा है कि जो मीडियम है उसको चेंज कर रहा है, एसिडिक मीडियम को अल्कलाइन मीडियम में कन्वर्ट कर देता है। अब इससे क्या होगा कि जो पेनक्रियाटिक और इंटेस्टाइनल जूस होते हैं इस अल्कलाइन मीडियम पे क्या कर पाएंगे, एक तो पेनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस जो है ये दोनों के दोनों जूस अब यहाँ पे क्या कर पाएंगे, can work in alkaline medium में, ठीक है, अल्कलाइन medium only. तो सिंप्लीफाई, ये यहाँ पे पैनक्रियाटिक जूस और इंटेस्टाइनल जूस के फंक्शनैलिटी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीडियम रेडी करता है। सेकंड फंक्शन की बात करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि ये इमल्सिफिकेशन कर देता है फैट का। तो ये आपके एज इट इज़ क्वेश्चन आता है, explain the what is the meaning of emulsification of fat. तो इमल्सिफिकेशन ऑफ लिपिड आ जाए या फिर इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स आ जाए तो सेम आंसर आएगा। पहले तो हमें इसका मतलब जानना होगा कि इमल्सिफिकेशन होता क्या है। इसको हम एज ए डायग्राम में देखें तो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं कि फैट जो होता है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स न्यूट्रिएंट है हमारी बॉडी का, ठीक है। और जब हम फैट लेते हैं खाने में तो उसको ब्रेक करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड टास्क रहती है। तो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट का मतलब ये है कि कॉम्प्लेक्स और जो फैट की क्या है, लार्ज ड्रॉप्स हैं ऑफ फैट, ठीक है। तो लार्ज ड्रॉप ऑफ फैट्स को bile juice में प्रेजेंट होते हैं बाइल सॉल्ट, जिनके दो रीज़न होते हैं, एक हाइड्रोफोबिक और एक हाइड्रोफिलिक, एक वाटर लविंग और एक वाटर हेटिंग पार्ट। ये जो बाइल सॉल्ट्स होते हैं ये जाके कुछ इस तरीके से इमल्सिफाई कर देते हैं फैट ड्रॉपलेट को, यानी कि जो लार्ज ड्रॉपलेट्स होते हैं उनको वो किस में तोड़ दिया उसने, स्मॉल ड्रॉपलेट्स में, ठीक है। तो स्मॉल ड्रॉपलेट्स में तोड़ने के मतलब ये क्या फॉर्म बन गई, सिम्प्लेक्स फॉर्म बन गई। तो यहाँ पे बाइल सॉल्ट जो है वो लार्ज ड्रॉप्स ऑफ फैट को कन्वर्ट कर देते हैं स्मॉल ड्रॉपलेट्स ऑफ फैट। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इमल्सिफिकेशन बोला जाता है। That is a very very important point. तो हम लोग यहाँ पे इमल्सिफिकेशन को कुछ इस तरीके से डिफाइन करेंगे। इट इज़ द प्रोसेस, ये क्या है, it is the process in which क्या करता है, बाइल सॉल्ट्स जो होते हैं वो कन्वर्ट कर देंगे किसको, the larger drops of fat को किसके अंदर, इनटू वेरी स्मॉल ड्रॉपलेट्स में, ठीक है। और यहाँ पे आ, क्योंकि जो बड़े ड्रॉपलेट्स होते हैं जो उनके ऊपर एंजाइम्स एक्ट करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, तो it is difficult for enzyme to act on larger drops. वैसे तो इन लिपिड को डाइजेस्ट करने वाला जो एंजाइम होता है वो लाइपेज होता है, तो वो बड़े ड्रॉपलेट्स पे एक्ट करना उसके लिए काफ़ी मुश्किल होता है। तो जैसे ही यहाँ पे ये कन्वर्जन हो जाता है ऑफ लार्जर ड्रॉपलेट्स का किसके अंदर, स्मॉल ड्रॉपलेट्स के अंदर या स्मॉलर ड्रॉपलेट्स में, तो ये क्या करते हैं, बहुत आसान होता है, makes it easier for the lipase. मैंने पहले भी बता दिया था lipase is a fat digestive enzyme जो कि डाइजेस्ट कर देगा देम बिकॉज स्मॉलर ड्रॉप्स से क्या हो जाएगा, increase surface area for enzyme action. ठीक है, तो this that is a total phenomena of emulsification of fat. तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन जो हमें bile juice का देखने को मिलता है वो यही है। तो इस lecture में हमने स्पेसिफिक देखा कि जो liver थी, जो सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी बॉडी का, और इसने क्या बनाया, bile juice बनाया जिसको स्टोर किया Gallbladder ने, और Gallbladder से ये जो bile juice है वो फिर कॉमन बाइल डक्ट के थ्रू किसमें पहुंचेगा, small part of intestine duodenum के अंदर। तो इधर से तो ड्यूडेनम में स्टमक से खाना आ गया और इधर से bile juice आ गया। यहाँ एक और जूस इंट्रैक्ट करता है और वो रहता है कौन सा, pancreatic juice. So next lecture में हम डिस्कशन करेंगे एक और digestive gland that is a pancreas. So next time फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए stay happy, keep studying, thank you.